नमस्कार, स्वागत है आपका N27news में। आपके साथ मैं हूं संजीवनी चौधरी। आपको बता दें कि देश को पहली रैपिड रेल यानी namobharat मिल गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ghaziabad के वसुंधरा सेक्टर 8 में बने स्टेशन से namobharat को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस दौरान उनके साथ यूपी की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, सीएम योगी आदित्यनाथ भी मौजूद रहे। अभी ये रेल 5 स्टेशनों के बीच 17 किलोमीटर तक का सफर तय करेगी। बाद में 82 किलोमीटर का कॉरिडोर पूरा होने के बाद delhi से meerut तक की यात्रा 1 घंटे से कम समय में की जा सकेगी। कल यानी 21 अक्टूबर से रैपिड रेल सेवा आम लोगों के लिए शुरू कर दी जाएगी। पहले फेज में delhi ghaziabad meerut कॉरिडोर पर साहिबाबाद से दुहाई डिपो तक 17 किलोमीटर की यात्रा की जा सकेगी। यह यात्रा 12 मिनट में तय की जाएगी। आपको बता दें कि रैपिड एक्स ट्रेन के प्रीमियम कोच में 2 डिस्प्ले स्क्रीन लगाई गई हैं। हवाई जहाज की तरह इस स्क्रीन में ट्रेन की गति की जानकारी प्रदर्शित की जाएगी। इसके अलावा ट्रेन की लोकेशन भी स्क्रीन पर दिखाई देगी। स्क्रीन पर देखकर पता चल सकेगा कि ट्रेन किस स्टेशन पर पहुंचने वाली है। देश की पहली सेमी हाई स्पीड में मरीजों को लाने ले जाने के लिए भी स्ट्रक्चर होंगे। उनके लिए अलग स्थान चिन्हित किया गया है। पहली बार की गई इस व्यवस्था से meerut या ghaziabad से रेफर किए गए मरीजों को delhi ले जाने और लाने से आसानी होगी। वहीं यात्रियों की सहायता के लिए प्रीमियम कोच में एक एक सहायक तैनात रहेंगे। किसी भी जरूरत के लिए यात्री इन्हें बुलाकर मदद ले सकेंगे। स्टैंडर्ड कोच में सहायक तैनात नहीं होंगे, लेकिन किसी आपात स्थिति में यात्री इन्हें बुला सकेंगे। बताते चलें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के साहिबाबाद रैपिड एक्स स्टेशन पर delhi ghaziabad meerut आरआरटीएस कॉरिडोर के प्राथमिकता वाले खंड का उद्घाटन किया। देश की पहली रैपिड एक्स ट्रेन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। पीएम ऑनलाइन टिकट खरीदकर इस ट्रेन के पहले यात्री भी बने। उनके साथ ट्रेन में स्कूली बच्चे भी सवार थे। आपको बता दें कि delhi ghaziabad meerut आरआरटीएस कॉरिडोर के प्राथमिकता खंड का उद्घाटन करने के बाद पीएम नरेंद्र मोदी और सीएम योगी जनसभा को संबोधित करने पहुंचे। जनसभा को संबोधित करते हुए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि वंदे भारत ने हमें नए भारत की झलक दिखाई। आज देश का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य नए बुनियादी ढांचे का गवाह बन रहा है। आइए आप भी सुनिए सीएम योगी ने आगे क्या कहा।
आज देश की सबसे बड़ी आबादी का राज्य एक नए इंफ्रास्ट्रक्चर का दर्शन कर रहा है। ये डबल इंजन की सरकार के ही प्रयास हैं कि आज उत्तर प्रदेश के पांच सिटी ऐसी है जहां पर अत्याधुनिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था के रूप में रैपिड रे, metro रेल का सफलतापूर्वक संचालन हो रहा है और फरवरी में आपके ही कर कमलों से आगरा में भी metro रेल का संचालन प्रायोरिटी सेक्शन में प्रारंभ होगा। इस दृष्टि से पब्लिक ट्रांसपोर्ट की अत्याधुनिक सुविधा के साथ ही वाराणसी में बाबा विश्वनाथ के धाम में जिस देश की सबसे प्राचीन अविनाशी काशी को आज आपने उसकी पुरातन काया को नए कलेवर के रूप में बदलते हुए देश की पहली रोपवे सर्विस का कार्य भी आज वाराणसी में युद्ध स्तर पर आगे बढ़ रहा है।
वहीं पीएम मोदी ने जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि आज पूरे देश के लिए ऐतिहासिक क्षण है। चलिए आपको भी सुनाते हैं पीएम मोदी ने क्या कहा।
आज पूरे देश के लिए एक ऐतिहासिक क्षण है। आज भारत की पहली रैपिड रेल सेवा namobharat ट्रेन राष्ट्र को समर्पित हो रही है, आरंभ हुई है। लगभग चार साल पहले मैंने delhi, ghaziabad, meerut regional corridor project की आधारशिला रखी थी। आज साहिबाबाद से दुहाई डिपो तक उस हिस्से पर namobharat का संचालन शुरू हो गया है। और मैंने पहले भी कहा है, आज भी कहता हूं, जिसका शिलान्यास हम करते हैं उसका उद्घाटन भी हम ही करते हैं। और ये meerut वाला हिस्सा एक साल डेढ़ साल के बाद पूरा होगा, उस समय भी मैं आपकी सेवा में मौजूद रहूंगा।
पीएम मोदी ने कहा कि namobharat ट्रेन में आधुनिकता भी है, गति भी है। ये namobharat ट्रेन नए भारत के नए सफर और नए संकल्पों को परिभाषित कर रही है। चलिए आप भी सुनिए।
namobharat ट्रेन में आधुनिकता भी है, गति भी है, अद्भुत स्पीड भी है। ये namobharat ट्रेन नए भारत के नए सफर और नए संकल्पों को परिभाषित कर रही है। मेरे परिवारजनों, मेरा हमेशा से मानना है कि भारत का विकास राज्यों के विकास से ही संभव है।
आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साहिबाबाद रैपिड एक्स स्टेशन पर delhi ghaziabad meerut आरआरटीएस कॉरिडोर के प्राथमिकता वाले खंड का उद्घाटन किया। पीएम ने हरी झंडी दिखाकर रेल को रवाना किया। पहले चरण में साहिबाबाद से दुहाई तक का ये ट्रेन सफर तय करेगी। अभी के लिए इतना ही। ऐसी बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए सिर्फ N27 News, पकड़ हर खबर पर।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।